Hello students, good evening, Radhe Radhe, Ram Ram. कैसे हो आप सब लोग? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। एक बार जरा कमेंट करेंगे कि ऑडियो वीडियो सब कुछ आपका ऑल ओके है। चलिए, जो भी बच्चे लाइव हैं एक बार जरा कंफर्म करेंगे ऑडियो वीडियो आपका सब कुछ ऑल ओके है। बताइए जी, सब कुछ बच्चे आपका कोई टेक्निकल ग्लिच नहीं है ना सेशन में? तो जो भी बच्चे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे, साथ ही साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आरती चौधरी के नाम से लिंक मिलेगा, वहां से आप लोग एप्लीकेशन को डाउनलोड जरूर करेंगे। सब कुछ आपका ऑल ओके है। राम राम जी, राम राम। ठीक है, तो चलो बच्चा सेशन को हम लोग शुरू करते हैं और देखते हैं आज की क्लास का पहला क्वेश्चन क्या है। भारतीय जनसंख्या में सबसे अधिक सामान्य कैंसर इनमें से कौन सा है? इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा कैंसर किस चीज का होता है? खून का, मुंह का, आंत का या फेफड़ों का? या फेफड़ों का। भारतीय जनसंख्या में सबसे अधिक सामान्य कैंसर किसका होता है बताइए? सबसे ज्यादा कैंसर इंडिया में किस चीज का होता है? तो सबसे ज्यादा कैंसर होता है बच्चा मुंह का, और जिसका रीजन होता है आपका गुटखा, तंबाकू, जो भी लोग खाते हैं। साफ साफ हर एक पैकेट पे लिखा होता है कि गुटखा तंबाकू आप लोगों को नहीं खाना, ये आपके लिए जानलेवा है, इससे आपको मुंह का कैंसर हो सकता है, आपका ध्वनि यंत्र खराब हो सकता है, बहुत सारी चीजें लिखी होती हैं। पैसा का पैसा खराब, बॉडी की बॉडी खराब और समय का समय खराब। ठीक है, चलिए बच्चा, बट चॉइस है भैया लोगों की, क्या करें। जितने भी आपके यूरिनल्स होते हैं, वॉशरूम होते हैं, उनके पास जो वो तीखी और तेज स्मेल आती है वो इनमें से किसके कारण होती है बताइए? वो स्मेल इनमें से किसके कारण आती है? अमोनिया के, अमोनिया अमोनियम साइनाइड के, नाइट्रस ऑक्साइड के या सल्फर डाइऑक्साइड, या फिर बच्चा आपका सल्फर डाइऑक्साइड। चलिए लाइक करते रहेंगे, शेयर करते रहेंगे अपने आप सेशन को, लाइक और शेयर करते रहेंगे अपने आप सेशन को। तो वो स्मेल किसकी होती है बच्चा? अमोनिया की। किसकी होती है बच्चा आपकी? अमोनिया की। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखते हैं। लोटस, जावा, ओरेकल इनमें से किस चीज से संबंधित है? लोटस, जावा, ओरेकल इनमें से किस चीज से संबंधित है? फटाफट बताइए। लोटस, जावा और ओरेकल, ये देखो तीनों के तीनों ही बच्चा आपकी कंप्यूटर लैंग्वेज है, ये तीनों ही आपकी कंप्यूटर लैंग्वेज है। तो किससे? कंप्यूटर विज्ञान से, कंप्यूटर साइंस से। चलिए सोडियम बाइकार्बोनेट या बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र बताइए। सोडियम बाइकार्बोनेट या बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र बताइए। सोडियम बाइकार्बोनेट या बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो सोडियम बाइकार्बोनेट, बाई आ गया मतलब NaHCO3, और वॉशिंग सोडा का क्या होता है? धावक सोडा का Na2CO3.10H2O। चलिए जी, हमारे शरीर में उपापचयी को नियंत्रित करने वाले हार्मोन कहाँ से निकलते हैं? हमारे शरीर में उपापचयी को नियंत्रित करने वाले हार्मोन कहाँ से निकलते हैं बताइए?
तो हमारे शरीर में मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करने वाले हार्मोन इनमें से कौन सी ग्रंथि सीक्रेट करती है बच्चा? आपकी थायराइड ग्लैंड। कौन सी? अवुट ग्रंथि यानी कि थायराइड ग्लैंड। अगला क्वेश्चन, कार की बैटरी में किस एसिड का उपयोग किया जाता है? कार की बैटरी के अंदर किस एसिड का उपयोग किया जाता है? कार की बैटरी के अंदर किस एसिड का उपयोग किया जाता है? ठीक है बच्चा, तो क्या आपका सल्फ्यूरिक एसिड, बैट, बै, कार की बैटरी के अंदर कौन सा एसिड आपका सल्फ्यूरिक एसिड का इस्तेमाल किया जाता है। चलिए जी, बस ड्राइवर के साइड और बैक मिरर में कौन सा मिरर लगा होता है? जो आपका बस ड्राइवर होता है, जो बस ड्राइवर होता है बच्चा, कौन सा मिरर होता है आपका, अवतल या उत्तल? अरे आप लोग गाड़ी चलाते हो, कुछ भी चलाते हो, उसमें जो साइड में मिरर होते हैं या बैक मिरर होते हैं, वो कौन सा मिरर होता है, है ना, वो कौन सा मिरर होता है बच्चा आपका? बेसिकली अवतल होता है बेटा। अवतल में आपकी उल्टी इमेज बनती है, वो आपका उत्तल दर्पण होता है। याद रखेंगे, वो आपका उत्तल दर्पण होता है, क्योंकि उत्तल दर्पण में आपकी इमेज जो बनती है वस्तु के आकार से छोटी बनती है, आभासी बनती है और सीधी बनती है। और अवतल में तो फोकस के आगे रखते हो तब इमेज सीधी बनती है, नहीं तो उल्टी इमेज बनती है। करके देख लेना आप एक्सपेरिमेंट। चलिए, इनमें से कौन सा एलर्जी वर्ग का रोग है? इनमें से किस बीमारी को आप एलर्जी डिजीज में काउंट कर सकते हो? इनमें से किस बीमारी को आप एलर्जी वर्ग में काउंट कर सकते हो, बताइए जी। तो एलर्जी वर्ग में बच्चा इनमें से किस बीमारी को हम लोग काउंट कर सकते हैं? दमा। हालांकि दमा, अस्थमा जो है ये आपकी एक फंगस से होने वाली बीमारी है, एस्प्रीगेलस फ्यूमेगेटस फंजाई, इससे ही आपकी बीमारी होती है, लेकिन ये हमारी ट्रैकिया में जाकर जम जाती है, जिससे इंसान को बहुत सारी चीजों से बच्चा एलर्जी हो जाती है। ओके, चलिए, सर सीवी रमन को 1930 में, अच्छा ठीक है, इसको मैं एक और चीज एक्सप्लेन करना चाहूंगी। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा पीडीएफ में चेचक। तो चेचक जो है बच्चा, स्मॉल पॉक्स जो होते हैं, पूरे शरीर में छोटे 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 रेड कलर के दाने आ जाते हैं, रेड कलर के दाने आ जाते हैं, जिस वजह से इसको भी हम लोग एलर्जी डिजीज में काउंट करते हैं। सही आंसर होगा सी और डी दोनों। ओके, दोनों में से एग्जाम में मिलना एक साथ बहुत रेयर कॉम्बिनेशन होता है। सर सीवी रमन को 1930 में जो आपका पुरस्कार दिया गया था वो इनमें से किस चीज के लिए दिया गया था, बताइए। सर सीवी रमन को 1930 में इनमें से किस चीज के लिए पुरस्कार दिया गया था, किस प्रभाव के लिए, किस खोज के लिए, किस खोज के लिए? बहुत सही आंसर आया आपका रमन इफेक्ट के लिए। किसके लिए बच्चा आपका? रमन इफेक्ट के लिए। लाइक का रेशो भाई बढ़ते रहना चाहिए सेशन में। बासी मक्खन में दुर्गंध किसके कारण आती है, या बासी मक्खन के अंदर कौन सा एसिड पाया जाता है, बताइए। बासी मक्खन के अंदर इनमें से कौन सा एसिड पाया जाता है?
बासी मक्खन के अंदर कौन सा एसिड पाया जाता है? तो देखो मक्खन के अंदर पाया जाता है ब्यूटेरिक एसिड, दूध के अंदर पाया जाता है लैक्टिक एसिड, ठीक है। सिट्रिक एसिड किसके अंदर पाया जाता है? नींबू के अंदर। किसके अंदर बच्चा आपका? नींबू के अंदर पाया जाता है। चलिए जी अगला क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार। लाल रक्त कणिकाओं के निर्माण कार्य में कौन सहायक होता है, या आरबीसी के अंदर इनमें से कौन सा तत्व पाया जाता है, या फिर आरबीसी के अंदर इनमें से कौन सा तत्व पाया जाता है? बफरिंग बेटा मेरे यहाँ से बिल्कुल भी नहीं है, मेरे यहाँ से कोई बफरिंग नहीं है। एक बार जरूर आप लोग मुझे बताएंगे कि कहाँ कहाँ से आप लोग क्लास लाइव ले रहे हैं। बेटा संडे में आपकी मैराथन होगी ही होगी, संडे में मेरी तरफ से कोई क्लास ऑफ नहीं होगी, बस बशर्ते कि कोई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट काम ना आए या तबीयत खराब ना हो, अदरवाइज आपकी संडे में मेरी तो पेड क्लासेस भी होती हैं और यूट्यूब भी होती है। ओके, तो आरबीसी, आरबीसी के अंदर भाई कौन सा तत्व पाया जाता है बच्चा आपका? लोहा पाया जाता है, आयरन पाया जाता है। कैंसर के उपचार के उपयोग में किस समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है? किस आइसोटोप का हम लोग इस्तेमाल करते हैं कैंसर के उपचार में? इनमें से कौन से आइसोटोप्स का इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं कैंसर के उपचार में, बताइए। तो कैंसर के उपचार में किसका? कोबाल्ट 60 का। किसका बच्चा? कोबाल्ट 60 का इस्तेमाल करते हैं। चलिए, राइबोसोम्स की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई थी? राइबोसोम्स की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई थी? बिहार से, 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 ओके। तो राइबोसोम्स, राइबोसोम्स की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई थी बच्चा? आपके पैलेट के द्वारा। किसके द्वारा? पैलेट के द्वारा। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखते हैं। पाचन, उत्सर्जन एवं तंत्रिका तंत्र के कार्य विधि में कौन सहायक है? पाचन, उत्सर्जन और तंत्रिका तंत्र के कार्य विधि में। अब देखो मैंने आपको बोला था अगर आपको कहीं पर भी तंत्रिका तंत्र मिले या हार्ट के रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन मिले कि हमारे हृदय के लिए और ब्रेन के लिए कौन सा तत्व जरूरी होता है, तो आप आंख बंद करके आंसर लगा के आ जाना। क्या बच्चा? सोडियम। क्या बच्चा? सोडियम जो है ये हमारे हार्ट और ब्रेन दोनों में क्या करता है? इंपल्स जनरेट करने का कार्य करता है। साथ ही साथ आपका पाचन और उत्सर्जन में भी थोड़ी बहुत अमाउंट में मदद करता है, लेकिन इससे भी ज्यादा अमाउंट में मदद करता है आपका कैल्शियम। कैल्शियम हमारे खाना पचाने में भी मदद करता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अरक्तता रोग के उपचार में किस समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है? यानी यदि आपके शरीर के अंदर कम खून बनता है तो इनमें से किस चीज का इस्तेमाल कर सकते हैं, बताइए।
अरक्तता रोग के उपचार में किस समस्थानिक का उपयोग किया जाता है? आपका कोबाल्ट 60 कैंसर के लिए, स्किन कैंसर होता है, फॉस्फोरस 32, आयोडीन 131 का इस्तेमाल गोइटर घेंगा रोग में कर सकते हैं। तो एक ही ऑप्शन बचता है आयरन 59। क्या बचा आपका? Iron 59। Next question, lysosomes के खोज करता है, लाइसोसोम्स की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई थी? लाइसोसोम्स की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई थी? लाइसोसोम्स क्या बच्चा? डी डुवे ने। किसने की थी इनकी खोज? डी डुवे ने। ये हमारी कोशिकाओं में जाने वाले छोटे मोटे जर्म्स और कीटाणुओं को खुद पे खुद मार देते हैं, इसीलिए इनको हम आत्मघाती थैली या सुसाइडल बैग के नाम से भी जानते हैं। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखते हैं। कोशिकीय संवहन एवं जैविक क्रियाओं का नियंत्रण किससे किया जाता है? चलिए बताइए, आपस में ही हेलो कर लो, आपस में ही बाय कर लो तुम लोग। कोशिकीय संवहन एवं जैविक क्रियाओं का नियंत्रण किससे किया जाता है? हमारे शरीर में कौन सा तत्व है जो कोशिकीय संवहन में और जैविक क्रियाओं में मदद करता है? तो ऑब्वियसली भाई आपको पता है, देखो भैया आयोडीन किसके लिए होता है? गोइटर के लिए होता है। फास्फोरस का कोई लेना देना नहीं है। कैल्शियम खाना पचाने में मदद करता है। सोडियम ऑप्शन में है नहीं, लेकिन पोटेशियम भी इन सब चीजों में काफी हद तक आपकी मदद करता है। सजीव कार्बनिक वस्तु की आयु को निर्धारित करने के लिए किस विधि का प्रयोग करते हैं? किसी भी लिविंग थिंग की एज का पता लगाने के लिए हम इनमें से किसका इस्तेमाल कर सकते हैं? सजीव कार्बनिक वस्तु की आयु को निर्धारित करने के लिए हम इनमें से किस विधि का इस्तेमाल करते हैं? बिल्कुल, तो किसी भी सजीव उम्र की, सजीव चीज की उम्र का पता लगाने के लिए हम लोग किसका बच्चा कार्बन 14 का इस्तेमाल करते हैं, कार्बन 14 का इस्तेमाल करते हैं। जीव द्रव्य के खोजकर्ता कौन है? Protoplasm is the physical basic unit of life. जीव द्रव्य जीवन की, जीवन का भौतिक आधार है, ये बात किसने कही थी? ये बात किसने कही थी? तो ये बात एक्चुअली में कहने वाले थे जूलियस हक्सले, लेकिन एक्सप्लेन किया पुरकिंजे ने, तो आपको अधिकतर ऑप्शन में पुरकिंजे ही मिलेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। थायराइड ग्रंथि का नियंत्रण किससे किया जा सकता है? थायराइड ग्रंथि के लिए इनमें से कौन सा तत्व जरूरी है? थायराइड ग्रंथि के लिए इनमें से कौन सा तत्व जरूरी है? तो थायराइड ग्रंथि के लिए इनमें से कौन सा तत्व बचा आपका जरूरी है? थायराइड ग्लैंड के लिए आयोडीन। थायराइड ग्लैंड के लिए बचा कौन सा है आपका? आयोडीन तत्व जरूरी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत की प्रसिद्ध लैगून चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? भारत की प्रसिद्ध लैगून चिल्का झील किस राज्य में स्थित है?
भारत की प्रसिद्ध लैगून चिल्का झील इनमें से किस राज्य में स्थित है बच्चा? तो ये आपकी ओडिशा में। किसमें है? ओडिशा में। चलिए अगला क्वेश्चन, अनाज के परिरक्षण में सामान्यतः किसका प्रयोग किया जाता है? अनाज के परिरक्षण में सामान्यतः किसका प्रयोग किया जाता है बताइए। अनाज के परिरक्षण में सामान्यतः किसका प्रयोग किया जाता है? तो as a preservative, as a preservative हम लोग किसका इस्तेमाल कर सकते हैं? सोडियम बेंजोएट का। ये क्वेश्चन अनाज नहीं अलग अलग चीजों के परिरक्षण में पूछा जाता है, तो आप लोग याद रखेंगे परिरक्षण के रूप में सोडियम बेंजोएट का इस्तेमाल कर सकते हैं। साइलेंट वैली जिसमें दुर्लभ और नष्ट प्राय पशु पाए जाते हैं किस राज्य में स्थित है? साइलेंट वैली जिसमें दुर्लभ और नष्ट प्राय पशु पाए जाते हैं किस राज्य में स्थित है बताइए। तो साइलेंट वैली बच्चा आपकी किस राज्य में स्थित है? केरला। किसमें बच्चा आपकी? केरला में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आंख में वर्ण दर्शन कलर विजन किसकी मौजूदगी से प्रभावित होता है? आंख में वर्ण दर्शन और कलर विजन इनमें से किसकी मौजूदगी से प्रभावित होता है बताइए। वर्ण दर्शन कलर विजन किसकी मौजूदगी से प्रभावित होता है? तो कलर विजन की जो प्रॉब्लम है बेसिकली हमारी आंखों में दो तरह की कोशिकाएं पाई जाती हैं, एक शंकु और एक दृढ़। एक शंकु और एक दृढ़ कोशिका बच्चा पाई जाती हैं। दृढ़ कोशिकाएं हमें सफेद, काला, ब्राउन ये सारे कलर देखने में मदद करती हैं और कलरफुल चीजें लाल, नीला, पीला इन सबको देखने में मदद करती हैं शंकु कोशिकाएं। तो जिन लोगों की शंकु कोशिकाओं में प्रॉब्लम होती है उनको कलर विजन की प्रॉब्लम देखी जाती है। मानव में गुर्दे का रोग किस प्रदूषण से होता है? मानव में गुर्दे का रोग इनमें से किस प्रदूषण से हो सकता है बताइए। मानव में गुर्दे का रोग इनमें से किस प्रदूषण से हो सकता है? तो यदि आपके आसपास किसकी अमाउंट बढ़ी हुई है बच्चा, कैडमियम की, तो इंसान को गुर्दे की डिजीज होने के, किडनी डिजीज होने के सबसे ज्यादा चांसेस हैं। इंडिया में कितने प्रतिशत भाग पर वन पाए जाते हैं? भारत में कितने प्रतिशत भाग पर वन पाया जाता है? भारत में कितने प्रतिशत भाग पर वन पाया जाता है बताइए। भारत में कितने प्रतिशत भाग पर वन पाया जाता है? 28 नहीं रहा है बेटा, मात्र आपका 24% हो गया है, बल्कि तेईस दशमलव कुछ ही है। अब आप इसको 24 काउंट कर सकते हो। प्रोटीन के अमीनो अम्ल में कौन सा एंजाइम उत्प्रेरक का कार्य करता है? प्रोटीन के अमीनो अम्ल में कौन सा एंजाइम उत्प्रेरक का कार्य करता है बताइए। प्रोटीन के अमीनो अम्ल में कौन सा एंजाइम उत्प्रेरक का कार्य करता है?
या प्रोटीन को पचाने में इनमें से कौन सा एंजाइम मदद करता है? ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो प्रोटीन को पचाने में कौन सा बच्चा आपका पेप्सिन और ट्रिप्सिन। प्रोटीन पचाने में तो पेप्सिन और ट्रिप्सिन दोनों ही बच्चा आपके कार्य करते हैं, लेकिन उत्प्रेरक का कार्य सबसे ज्यादा पेप्सिन करता है, सबसे ज्यादा पेप्सिन करता है। किसी वृक्ष के आयु का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? किसी भी वृक्ष की आयु का निर्धारण इनमें से किसके द्वारा किया जाता है, बताइए। किसी वृक्ष की आयु का निर्धारण इनमें से किसके द्वारा किया जाता है? तो आयु का देखो, जैसे कि बच्चा आपका जब पेड़ काटा जाता है तो देखना उस पर ऐसे आपको रिंग्स नजर आती हैं। ये छल्ले जो होते हैं इन्हीं को काउंट काउंट करके हम लोग किसी भी पेड़ की उम्र का पता लगा सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार। कोई नाव डूब जाएगी जब वह पानी अपने भार के ब्लैंक हटाती है। कोई भी नाव जो है बच्चा वो आपकी डूब जाएगी जब वो इनमें से कितना पानी विस्थापित करेगी, अधिक, बराबर, कम या इनमें से कोई नहीं, या फिर इनमें से कोई नहीं, बताइए जल्दी से बताइए जी। ठीक है, और ये क्वेश्चन होमवर्क भी रहेगा, लेकिन क्लास अभी आपकी चलती रहेगी। चलो, मानव शरीर में डिहाइड्रेशन होता है, इनमें से किसकी कमी से डिहाइड्रेशन हो सकता है? इनमें से किसकी कमी से डिहाइड्रेशन हो सकता है, बताइए। तो किसकी कमी से बच्चा डिहाइड्रेशन हो सकता है? जल की कमी से। किसकी कमी से? जल की कमी से। चलिए जी, मांसपेशियों के संचालन एवं तंत्रिका तंत्र की कार्यविधि में सहायता किस खनिज लवण के द्वारा किया जाता है? मांसपेशियों के संचालन एवं तंत्रिका तंत्र की कार्यविधि में सहायता किस खनिज लवण के द्वारा किया जाता है? मांसपेशियों के संचालन एवं तंत्रिका तंत्र की कार्यविधि में सहायता किस खनिज लवण के द्वारा किया जाता है? तो हमारे मसल्स के लिए कौन सा, इनमें से कौन सा तत्व बच्चा आपका जरूरी होता है? मैग्नीशियम। साथ ही साथ हमारे नर्वस सिस्टम के लिए भी मैग्नीशियम बहुत ज्यादा हेल्पफुल है। औद्योगिक शहरों को प्रदूषित करने वाला घना धूल और SO2 युक्त कोहरा क्या कहलाता है? आपको पता है एक ऐसा आपका इन्वायरमेंट बनता है जहां पर सल्फर डाइऑक्साइड, धूल, पोल्यूशन, ये सारे के सारे आपके एक साथ इकट्ठे हो जाते हैं। तो इसको हम लोग जब ये एक साथ मिलता है तो क्या कहते हैं इसको बच्चा हम लोग क्या कहते हैं बताइए। तो बेसिकली धूल कोहरा, धूम कोहरा, धूप कोहरा या फिर बच्चा आपका परिवलय कोहरा, तो इसको कहा जाता है आपका स्मोक फोग, है ना। स्मोक जो आप लोग बोलते हो ना वो यही होता है, स्मोक या फिर बच्चा आपका स्मोक फोग और धूम कोहरा के नाम से ये आपका जाना जाता है। कौन सा विटामिन कैल्शियम के अवशोषण में सहायक है? कौन सा विटामिन हमारे शरीर में कैल्शियम को एब्जॉर्ब करने में मदद करता है?
कौन सा विटामिन हमारे शरीर में कैल्शियम को एब्जॉर्ब करने में मदद करता है? तो कौन सा बच्चा? Vitamin D. कौन सा करता है? Vitamin D. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहेगा बच्चा? बहुत ही प्यारा सा एक मोटिवेशनल थॉट है आप सबके लिए, क्योंकि क्लास के बीच में आप लोग भागना शुरू हो जाते हो। खुद को इतना परफेक्ट बनाओ कि जिसने भी आपको ठुकराया है, ये आप सबको पता है, आप सबकी लाइफ में ऐसे मोमेंट जरूर आए होंगे, कभी रिश्तेदारों ने, कभी घर वालों ने, सबको ताने पड़ते ही हैं। जब तक हम लोग कामयाब नहीं होते सब ताने ही मारते हैं। तो अपने आप को इतना कामयाब बना लो, इतना कामयाब बना लो कि एक दिन वो आपकी झलक देखने को भी तरस जाए। वो बोलते हैं ना कि यार मिलना है तो मिलने के लिए भी अपॉइंटमेंट लेना पड़े। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक्यूपंचर क्या है? एक्यूपंचर क्या है बताइए, बताइए जी। नहीं, टाइम चेंज नहीं हुआ है बेटा, संडे की वजह से आपका ये टाइम है, बाकी रेगुलर आपका टाइम एक बजे ही रहेगा। एक्यूपंचर क्या है? तो एक्यूपंचर आपकी सुइयों से उपचार की एक विधि है। छोटी छोटी सुइयां हैं हमारे शरीर में चुभोई जाती हैं, जिनमें से हमारे ब्लड के अंदर जो टॉक्सिक चीजें होती हैं वो बाहर निकलनी शुरू हो जाती हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मछलियों के यकृत तेल में पाया जाता है, मछलियों के लीवर ऑयल के अंदर कौन सा विटामिन सबसे ज्यादा पाया जाता है? मछलियों के यकृत तेल में इनमें से कौन सा विटामिन सबसे ज्यादा पाया जाता है बताइए। तो कौन सा विटामिन बच्चा आपका? विटामिन ए जो है, जिसका केमिकल नेम आपका विटामिन ए और डी दोनों पाए जाते हैं, लेकिन डी की अमाउंट ज्यादा पाई जाती है। विटामिन ए का chemical name retinol, vitamin D का chemical name calciferol, vitamin B का थायमिन और विटामिन ई का केमिकल नेम होता है टोकोफेरोल। वायु में तापमान बढ़ने पर ध्वनि के वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? वायु का तापमान बढ़ने पर ध्वनि के वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? यानी अगर तुम्हारा एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर बढ़ जाए तो v पर क्या इफेक्ट पड़ेगा? तो आपको पता है v is proportional to t। अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तो वेलोसिटी भी बढ़ जाएगी, तो वेलोसिटी भी बढ़ जाएगी। चलिए जी अगला क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार क्या रहेगा। एस्ट्रोजन एक हार्मोन है जो पाया जाता है। एस्ट्रोजन किसमें पाया जाने वाला हार्मोन है? एस्ट्रोजन इनमें से किसमें पाए जाने वाला हार्मोन है बताइए। एस्ट्रोजन किसमें पाए जाने वाला हार्मोन है? चलिए तो एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन दोनों किसमें पाए जाते हैं? फीमेल्स यानी कि महिलाओं में पाए जाने वाले हार्मोन है। और टेस्टोस्टेरोन किसमें पाया जाता है? आपका पुरुषों में पाया जाता है। पारिस्थितिकी तंत्र में नाइट्रोजन का परिसंचरण किसके द्वारा होता है? पारिस्थितिकी तंत्र में नाइट्रोजन का परिसंचरण इनमें से कौन करते हैं बताइए। तो पारिस्थितिकी तंत्र में नाइट्रोजन का परिसंचरण इनमें से किसके द्वारा किया जाता है? जीवाणुओं के द्वारा। किसके द्वारा बच्चा? जीवाणुओं यानी बैक्टीरिया, नाइट्रोसोमोनस बैक्टीरिया इस कार्य को करते हैं। जंग रोधी इस्पात बनाने के लिए किस मिश्र धातु का प्रयोग करते हैं? जंग रोधी इस्पात बनाने के लिए किस मिश्र धातु का प्रयोग करते हैं?
तो जंग रोधी इस्पात बनाने के लिए हम लोग किसका, क्रोमियम और निकल का, किसका बच्चा आपका, क्रोमियम और निकल का इस्तेमाल करते हैं। क्रोमियम किसी भी चीज को जंग लगने से बचाता है। वैद्युत तार में वैद्युत धारा का प्रवाह किसके कारण होता है? वैद्युत तार में वैद्युत धारा का प्रवाह इनमें से किसके कारण होता है? करंट को कैरी करने वाले कौन होते हैं बताइए? करंट को कैरी करने वाले कौन होते हैं? तो करंट किसके द्वारा कैरी किया जाता है? इलेक्ट्रॉन के द्वारा। किसके? इलेक्ट्रॉन के द्वारा। ओके जी, और इलेक्ट्रॉन में भी मुक्त इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन में भी मुक्त इलेक्ट्रॉन। चलो जी, अपोहन डायलिसिस का प्रयोग किसकी क्रिया को पूरा करने के लिए किया जाता है? अपोहन डायलिसिस का प्रयोग किसकी क्रिया को पूरा करने के लिए किया जाता है बताइए? तो जिन लोगों की किडनी खराब हो जाती है, जिन लोगों की किडनी प्रॉपर काम नहीं करती, उनको आर्टिफिशियल मशीन के जरिए उनके खून को फिल्टर किया जाता है और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं आपका, डायलिसिस बोलते हैं। चलिए, कंप्यूटर का दिमाग किसे कहा जाता है? कंप्यूटर का दिमाग इनमें से किसको कहा जाता है? कंप्यूटर का दिमाग किसे कहा जाता है बताइए? तो कंप्यूटर का दिमाग बचा इनमें से किसको कहा जाता है? सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को। रैम की फुल फॉर्म होती है रैंडम एक्सेस मेमोरी और रोम की होती है रीड ओनली मेमोरी, ठीक है, रीड ओनली मेमोरी। इनकी आप लोग फुल फॉर्म जरूर याद करेंगे। गलित कैल्शियम सिलिकेट को क्या कहा जाता है? गलित कैल्शियम सिलिकेट को क्या कहा जाता है? तो गलित कैल्शियम सिलिकेट को हम लोग क्या बोलते हैं? स्लैग बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चा आपका? स्लैग बोलते हैं। चलिए, टमाटर का लाल रंग इनमें से किसके कारण होता है? टमाटर का लाल रंग इनमें से किस पिगमेंट के कारण होता है बताइए फटाफट। टमाटर का लाल रंग इनमें से किसके कारण होता है आपका? लाइकोपिन के कारण। गाजर का नारंगी रंग पूछा जाए, गाजर का नारंगी रंग कैरेटिन के कारण, सेब का लाल रंग एंथोसाइनिन के कारण, किसी भी फल का पीला रंग ज़ैंथोफिल के कारण। किसके कारण? ज़ैंथोफिल के कारण। चलिए जी, गाजर के रूपांतरित जड़ें हैं, गाजर किस प्रकार की जड़ें हैं? सिंपल क्वेश्चन है कि गाजर किस प्रकार की जड़ें हैं। गाजर किस प्रकार की जड़ें हैं? तो गाजर बच्चा आपकी किस प्रकार की जड़ें हैं? कोनिकल यानी कि शंकु रूपी। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। मिर्च में चरपराहट किसके कारण होती है? मिर्च में चरपराहट किसके कारण होती है बताइए?
मिर्च में चरपराहट इनमें से किसके कारण होती है? किसके कारण बच्चा आपकी? कैप्सियासिन के कारण। किसके कारण? कैप्सियासिन के कारण होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। गाजर में लाल रंग, अच्छा पूछ ही लिया क्वेश्चन, गाजर में लाल रंग, देखो गाजर का नारंगी रंग कैरेटिन के कारण है, लेकिन जो लाल रंग की गाजर है उसके अंदर क्या पाया जाता है? गाजर में लाल रंग इनमें से किसके कारण होता है? तो गाजर का लाल रंग बच्चा आपका एंथोसाइनिन के कारण ही होता है। किसके कारण होता है आपका? एंथोसाइनिन। एंथ्रो नहीं है, एंथो लिखेंगे इसको। प्याज में तीखा गंध किसके कारण आता है? जो प्याज में से स्मेल आती है वो इनमें से किसके कारण आती है? प्याज में तीखा गंध इनमें से किसके कारण आता है? प्याज की जो स्मेल है बच्चा वो इनमें से किसके कारण होती है? सल्फाइड के। किसके कारण होती है बच्चा वो आपकी? सल्फाइड के। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड के लोलक का आवर्तकाल कितना होता है? What is the time period of pendulum of the second? तो कितना होता है बच्चा आपका? दो सेकंड। ये कितना होता है? दो सेकंड होता है। चलो जी अगला क्वेश्चन देखते हैं एक बार जरा क्या रहेगा। करेले में कड़वाहट किसके कारण होती है? करेले में कड़वाहट किसके कारण होती है? करेले में कड़वाहट इनमें से किसके कारण होती है? तो करेले में कड़वाहट इनमें से किसके कारण होती है? मोमोडर्सिन के कारण। किसके कारण? मोमोडर्सिन के कारण। श्वसन जड़ किस प्रकार के पौधों में पाई जाती हैं? रेस्पिरेटरी रूट्स इनमें से किसके, किस प्रकार के पौधों में पाई जाती हैं? रेस्पिरेटरी रूट्स इनमें से किस प्रकार के पौधों में पाई जाती हैं? श्वसन जड़ इनमें से किस प्रकार के पौधों में पाई जाती हैं? तो बिल्कुल बच्चा जो आपके मैनग्रोव के पौधे होते हैं उनमें आपकी रेस्पिरेटरी रूट्स पाई जाती हैं। ऑप्टिकल फाइबर का प्रयोग होता है, ऑप्टिकल फाइबर का प्रयोग इनमें से किसके अंदर होता है? ऑप्टिकल फाइबर का प्रयोग इनमें से किसके अंदर होता है? तो ऑप्टिकल फाइबर का प्रयोग होता है किसके अंदर? एंडोस्कोपी। किसके बच्चा? एंडोस्कोपी के अंदर। चलो अगला क्वेश्चन, बुढ़ापे की प्रक्रिया के अध्ययन को क्या कहा जाता है? बुढ़ापे की प्रक्रिया के अध्ययन को क्या कहा जाता है बताइए। बुढ़ापे की प्रक्रिया के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो बुढ़ापे की प्रक्रिया के अध्ययन को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चा? जेरेंटोलॉजी। क्या बोलते हैं बच्चा इसको हम लोग आपका? जेरेंटोलॉजी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग करते हैं? कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग करते हैं? कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से, आर्टिफिशियल रूप से पकाने के लिए, तो नेचुरल क्या होता है उनमें आपका एथिलीन हार्मोन पाया जाता है, लेकिन आर्टिफिशियल रूप से हम लोग किसकी मदद से पकाते हैं? एसिटिलीन। किसकी मदद से? एसिटिलीन की मदद से। बहुत अधिक पका हुआ खाना, तेल को बार बार गर्म करते हैं तो वो एक कैंसरजनी यानी कार्सिजन कार्सिनोजेनिक कुछ केमिकल उसके अंदर बन जाते हैं, और ये कार्सिनोजेनिक कंपाउंड इनमें से कौन से हो सकते हैं? तो अगर किसी भी तेल को आप बार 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 गर्म करते हो, उसी में खाना बनाते हो, तो मोस्टली उसमें बनता है आपका क्या बच्चा?
बेंजोपायरिन जो एक कार्सिनोजेनिक कंपाउंड है, जो कि एक कार्सिनोजेनिक कंपाउंड है। किसी द्रव का पृष्ठ तनाव अणुओं के मध्य बल के कारण होता है। बताइए, किसी द्रव का पृष्ठ तनाव अणुओं के मध्य कैसे बल के कारण होता है? बताइए, इनमें से किस बल के कारण होता है? ससंजक, आसंजक, गुरुत्वीय बल या घर्षण बल? ससंजक, आसंजक, गुरुत्वीय बल या घर्षण बल। तो सिंपल सी बात है, जब एक ही लिक्विड की यदि आपसे बात की जाएगी तो कौन सा बल लगेगा? ससंजक बल। और अगर अलग अलग लिक्विड की बात की जाएगी तो आसंजक बल लगेगा। भारत में फसलों के कुल क्षेत्रफल में से सबसे अधिक किस प्रकार की खेती की जाती है? भारत में फसलों के कुल क्षेत्रफल में से सबसे अधिक किस फसल की खेती होती है? गेहूं, चावल, मक्का या दलहन? गेहूं, चावल, मक्का या दलहन। तो कौन सी खेती होती है बच्चा सबसे ज्यादा इंडिया में आपकी? चावल की। किसकी होती है? चावल की। चलो, केंद्रक का विभाजन क्या कहलाता है? केंद्रक का विभाजन क्या कहलाता है? केंद्रक का विभाजन क्या कहलाता है बताइए। केंद्रक का विभाजन क्या कहलाता है? कैरियोकाइनेसिस। कैरियो शब्द का मतलब ही होता है क्या बच्चा आपका? न्यूक्लियस। तो वो अगर टूटेगा, काइनेसिस का मतलब डिवीजन। किस बीमारी के परीक्षण में एलिजा टेस्ट किया जाता है? किस बीमारी के परीक्षण में एलिजा टेस्ट किया जाता है बताइए। इनमें से कौन सी बीमारी है जिससे जिसका पता हम एलिजा टेस्ट के जरिए कर सकते हैं? तो कौन सी बीमारी है? एड्स, जो कि आपकी एक वायरस, एचआईवी वायरस से होती है। और एलिजा की फुल फॉर्म होती है enzyme linked enzyme linked immunosorbent assay. AIDS की फुल फॉर्म क्या होती है? एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। और यदि एचआईवी की पूछी जाए तो ह्यूमन इम्यूनो, इसमें भी डेफिशिएंसी आएगा और वायरस। ओके, चलिए जी अगला क्वेश्चन देख लेते हैं जरा एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहेगा आपका? रेस्प्रिन का प्रयोग मुख्यतः किसके लिए किया जाता है? रेस्प्रिन एक दवाई है और इस दवाई का इस्तेमाल हम इनमें से किस चीज के लिए करते हैं? रेस्प्रिन एक दवाई है और इस दवाई का इस्तेमाल हम इनमें से किस चीज के लिए कर सकते हैं? तो रेस्प्रिन का उपयोग बच्चा किसके लिए करते हैं? ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए, ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए। चलो, यूरिया में सबसे ज्यादा किस तत्व की बहुलता है? यूरिया में सबसे ज्यादा किस तत्व की बहुलता होती है? तो यूरिया में सबसे ज्यादा किस तत्व की आपकी बहुलता पाई जाती है बच्चा? नाइट्रोजन की। किसकी? नाइट्रोजन की, क्योंकि फॉर्मूला क्या होता है? N S two C O N S two, N S two C O N S two. Okay, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका। आंवले में कसेलापन किसके कारण होता है? जो आंवले में हल्का सा खट्टापन, कड़वापन, कसेलापन जिसको हम लोग बोलते हैं, तो आंवले का ये कसेलापन इनमें से किसके कारण होता है?
आंवले का कसेलापन इनमें से किसके कारण होता है? कैराटिन तो होगा नहीं, एंथ्रोसाइनिन के कारण तो भैया आपका रेड कलर होता है, ठीक है। तो किसके कारण होता है ये? आपका टेनिन के कारण होता है। नहीं, इसको क्वेश्चन को अभी डाउट में रखते हैं भाई, मुझे इसमें हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं है, ये क्वेश्चन यहाँ पर थोड़ा सा गड़बड़ है। सलजम किस रूपांतरित जड़ का उदाहरण है? सलजम किस रूपांतरित जड़ का उदाहरण है बताइए। सलजम किस प्रकार की जड़ें हैं? तो सलजम आपकी किस प्रकार की? कुंभी रूपी। किस प्रकार की है बच्चा? ये आपकी कुंभी रूपी जड़ें हैं। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। आलू के कंदों का हरापन किसके कारण होता है? आलू के कंदों का हरापन इनमें से किसके कारण होता है बताइए। जो आपके छोटे छोटे एपिकल बर्ड्स निकलते हैं वो हरे रंग के किसके कारण होते हैं? तो हरे रंग के किसके कारण होते हैं? इनमें से आपके सैलेनिन के कारण। किसके कारण बच्चा? आपके सैलेनिन के कारण होते हैं। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। किसी मनुष्य के लिए स्वच्छ हवा का कितना घन फीट वायु प्रत्येक दस सेकंड में आवश्यक है? एक पर्टिकुलर इंसान के लिए हर एक दस सेकंड में कितनी स्वच्छ हवा की जरूरत होती है? डेली क्लास होती है बेटा एक बजे, बीएसएससी इंटर लेवल की डेली एक बजे क्लास होती है, आप लोग उससे कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। तो किसी मनुष्य के लिए स्वच्छ हवा का कितना घन फीट वायु प्रत्येक दस सेकंड में जरूरत होती है बच्चा आपकी? कितना? एक हजार। कितनी होती है बच्चा? एक हजार। चलिए तो एक बहुत ही प्यारा सा मोटिवेशनल थॉट फिर से कि अंदाजा ताकत का लगाया जा सकता है, किसी के हौसलों का नहीं, है ना। उसके बाजुओं में कितनी ताकत है आप इस चीज का पता लगा सकते हो, लेकिन उसके अंदर कितनी विल पावर कितनी है ये हम पता नहीं लगा सकते। सत्य फल, ट्रू फ्रूट्स कैसे उत्पन्न होते हैं बताइए। फल जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक सत्य और एक असत्य। अगर पोलन ग्रेन ओवरी से रिएक्शन करेंगे तो आपका ट्रू फ्रूट्स बनेगा, और यदि पोलन ग्रेन ओवरी के अलावा किसी और फीमेल पार्ट से रिएक्शन करेंगे तो आपका फॉल्स फ्रूट तैयार होगा। फॉल्स फ्रूट का एग्जाम्पल है सेब। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार। कार्निया मानव शरीर के किस अंग का भाग है? कार्निया, हाँ, कार्निया मानव शरीर के किस अंग का भाग है बताइए। कार्निया मानव शरीर के किस अंग का भाग है? तो आप लोग याद करोगे क्या बच्चा? सिपला। क्या याद करोगे? सिपला, यानी कॉर्निया, इरिस, प्यूपिल, लेंस और लास्ट में होता है ए ट्रिक के लिए बनाया हुआ है रेटिना। बहुत बार इनकी सीक्वेंस पूछी जाती है तो आप लोग जरूर याद रखेंगे सिपला से। तो कॉर्निया किसमें बच्चा? आपके नेत्र में पाया जाता है। चलो, घेंगा रोग किसकी कमी से होता है? घेंगा रोग इनमें से किसकी कमी से होता है?
तो घेंगा रोग इनमें से किसकी कमी से होता है बच्चा आपका? आयोडीन की कमी से। किसकी कमी से होता है बच्चा आपका? आयोडीन की कमी से। चलिए अगला क्वेश्चन, नेत्रदान में दाता के आंख का कौन सा भाग प्रत्यारोपित किया जाता है? नेत्रदान में दाता के आंख का कौन सा भाग प्रत्यारोपित किया जाता है? अगर कोई अपनी आई डोनेट करता है तो इनमें से किस पार्ट को हम लोग डोनेट करेंगे? तो क्या बच्चा आपका? कॉर्निया। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस मानव अंग में सर्वाधिक कोलेस्ट्रॉल उत्पादित होता है? किस मानव अंग में सर्वाधिक कोलेस्ट्रॉल उत्पन्न होता है? तो इनमें से सबसे ज्यादा कोलेस्ट्रॉल बनाने का कार्य कौन करता है बच्चा आपका? यकृत। ठीक है, कौन बच्चा? लीवर यानी यकृत। ऑप्थोल्मिक सब शब्द किससे संबंधित है? ऑप्थोल्मिक शब्द इनमें से किससे संबंधित है बताइए? ऑप्थोल्मिक शब्द इनमें से किससे संबंधित है? तो बच्चा ऑप्थोल्मिक का आपका संबंध है किससे? आंख से। किससे? आंख से। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, मशरूम में बहुतायत यानी सबसे ज्यादा अमाउंट में क्या पाया जाता है? बुक, वो वाली एक बुक रखी है स्टूल पे, वो उठा लो। मशरूम से बहुतायत यानी मशरूम के अंदर इनमें से सबसे ज्यादा क्या होता है भाई आपका? प्रोटीन। ठीक है, क्या होता है बच्चा आपका? प्रोटीन। चलिए, अधिकतम शाकाहारी प्रोटीन पाए जाते हैं, अधिकतम शाकाहारी प्रोटीन पाए जाते हैं। आज के सेशन में आप सबके लिए गुड न्यूज है। गुड न्यूज ये है बेटा कि जो मेरी साइंस की सेपरेट किताब आने वाली है उसकी डेट अनाउंस हो चुकी है। चार नवंबर को इवेंट लगेगा और आपको उस इवेंट को जितना ग्रैंड हो सकता है बनाना है, क्योंकि एक नवंबर को मैं इवेंट लगवा दूंगी चैनल पर। चार नवंबर को बच्चा मैं अपनी पहली साइंस की किताब लॉन्च करने जा रही हूँ, जिसका आप लोगों को बहुत लंबे समय से इंतजार था। तो फाइनली चार नवंबर को ये किताब आपकी स्टोर पर आ जाएगी। चार नवंबर को आप ऑर्डर कर पाओगे और चार से पांच दिन के अंदर तुम्हारे घर पर ये किताब पहुंचा दी जाएगी। ओके, तो अधिकतम शाकाहारी प्रोटीन पाए जाते हैं किसमें भाई आपके? दाल में। किसमें बच्चा आपके? दाल में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, तंबाकू में पाए जाने वाला रसायन है। तंबाकू में पाए जाने वाला रसायन इनमें से कौन सा है? तंबाकू के अंदर कौन सा रसायन पाया जाता है? तो तंबाकू के अंदर बिल्कुल आपका क्या बच्चा? निकोटीन पाया जाता है, निकोटीन आपका पाया जाता है। अब देखो, वो बच्चे जो सारी की सारी थ्योरी क्लासेस चाहते हैं, आपने क्वेश्चन का लेवल देख लिया, अब जो इन सब चीजों को डिटेल में थ्योरी वाइज पढ़ना चाहते हैं, अड्डा टू फोर सेवन की वेबसाइट विजिट करेंगे, नहीं तो एप्लीकेशन आप लोग डाउनलोड करेंगे। ये आपका सिंपल होम पेज है, यहाँ पर बच्चा आप लोग क्लिक करोगे, एसएससी पर जाओगे आप लोग और BSSC inter level select करोगे। लक्ष्य 3.0 बैच, लक्ष्य 3.0 बैच बच्चा आपका ये रहा। बाय नाउ पर इसमें आप लोग क्लिक करोगे, कूपन कोड लगाओगे वाई चार सौ छियालीस एकमात्र डिस्काउंट के लिए।
तो आप लोगों को आठ सौ नब्बे रुपये में डबल वैलिडिटी ऑन हो चुकी है, ठीक है। सत्ताईस अक्टूबर से क्लास इसमें लाइव हो गई है, एक ही क्लास अभी आपकी हुई है, बाकी क्लासेस आपको लाइव मिलेंगी सारी। दो साल तक ये बैच आपके पास वैलिड रहेगा यदि आप डबल वैलिडिटी रहते हुए खरीद सकते हैं, यानी आज रात बारह बजे तक यदि आप खरीद पाते हैं तो ये आपको, नहीं तो कल भी आपकी डबल वैलिडिटी रहेगी, आप कल भी खरीद सकते हैं। तो बच्चा आप लोग ये परचेज कर सकते हो, दो साल इसकी वैलिडिटी रहेगी। पीडीएफ इसमें आपको हर एक सब्जेक्ट की प्रोवाइड की जाएगी, सारे के सारे क्लासेस आपकी बाईलैंग्वेज होंगी। साठ टेस्ट सीरीज जो मैंने आपको बोला था कि आपकी टेस्ट सीरीज इसमें आपको फ्री मिलेगी, तो साठ टेस्ट सीरीज बच्चा हमने आपके लिए फ्री करा दी है और एक ई बुक भी हम इसमें आपको ये वाली फ्री में देंगे। ये किताब आपको इसके अंदर फ्री में मिलेगी, अलग से खरीदने की जरूरत नहीं है। वो बच्चे जो किताबों की डिमांड कर रहे थे कि मैम बीएसएससी के लिए कौन सी किताबें पढ़ें, तो आप लोग जब नीचे स्क्रॉल करोगे तो गुड न्यूज़ ये है कि बच्चा सारी की सारी किताबें आ चुकी हैं, ये आप लोग देख सकते हो, ठीक है भाई। ये आपकी किताब है जिसमें आप लोग देख सकते हो साइंस वाला जो सेक्शन है वो मैंने कवर किया है और बाकी जो जनरल अवेयरनेस है वो आपके पवन सर ने और आशुतोष सर ने कवर की है। साइंस इसमें पूरी की पूरी बच्चा मैंने कवर की है, आप लोग देख सकते हो। ये आपकी चैप्टर वाइज पूरा यहाँ पर कवर किया गया है। अब इसको परचेज कैसे करना है किताबों को, ये सारी किताबें हैं, अगर आप चाहो तो अलग अलग किताबें परचेज कर सकते हो, जैसे जनरल अवेयरनेस की लेनी है ले सकते हो, ठीक है। और नीचे स्क्रॉल करोगे आपको मिल जाएंगी अलग अलग किताबें, बट I prefer कि भैया कॉम्बो ले लो, टेंशन फ्री। ये आपकी तीन किताबें हैं मात्र, ये तीन किताबें पढ़ लेना और बैच में पढ़ लेना थ्योरी, इसके अलावा आपको कोई जरूरत नहीं पड़ेगी इधर उधर समय खराब करने की। बाय नाउ पर क्लिक करोगे, कूपन कोड लगाओगे वाई चार सौ छियालीस एस, और जैसे ही अप्लाई करोगे तो आपको मात्र पाँच सौ रुपये में एप्लीकेशन से जब ऑर्डर करोगे तो मात्र पाँच सौ रुपये में ये किताबें तुम्हारे घर पर पहुंचा दी जाएंगी, ठीक है। तो बैच के लिए कूपन कोड है वाई चार सौ छियालीस, लक्ष्य थ्री पॉइंट जीरो बैच है आपका, और वाई चार सौ छियालीस एस कूपन कोड है बच्चा किसके लिए आपका, किताबों के लिए। टेस्ट सीरीज लेने की अलग, अलग से जरूरत नहीं है, इसी में आपको फ्री में मिल जाएंगी सात टेस्ट सीरीज बैच के अंदर ही, ठीक है। बैच मिलेगा आठ सौ अस्सी का कूपन कोड के बाद ही, और ये किताबें मिलेंगी पाँच सौ रुपये में तुम्हारे घर पहुंचा दी जाएंगी, ठीक है। ओके जी, तो होपफुली कि भाई सेशन आप सबको अच्छा लगा होगा। जितना हो सकता है बच्चा आप लोग लाइक एंड शेयर जरूर करेंगे और कमेंट करके मुझे जरूर बताएंगे कि सेशन आप लोगों को कैसा लगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।